वेलकम फ्रेंड, तो आज की वीडियो में हम ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके की ज्योमेट्री और इस ज्योमेट्री को हम ऑप्टिमाइज़ करेंगे यूजिंग एनसिस सॉफ्टवेयर, जो कि हम आने वाली वीडियो में करेंगे। फिलहाल हम इस वीडियो में अभी सिर्फ ड्राइंग बनाएंगे। अभी के लिए इस वीडियो में हम इस ड्राइंग को ड्रॉ करेंगे और इस थ्री डी कंपोनेंट को बनाएंगे और आने वाली वीडियो में इसी कंपोनेंट को हम ऑप्टिमाइज़ करेंगे यूजिंग एनसिस सॉफ्टवेयर और देखेंगे कि हम इस कंपोनेंट से कितना मास रिड्यूस कर सकते हैं और कितनी शेप को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में सीखते हैं कि इस डिज़ाइन को किस तरीके से बनाते हैं। तो चलिए यहाँ पर आप मैं क्लिक कर लेता हूँ स्टार्ट पर, then mechanical design, part design. यहाँ पर इसका मैं नाम ब्रैकेट रख रहा हूँ। तो यहाँ पर CATIA का यूज़र इंटरफेस ओपन हो चुका है और यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना होगा कोई भी एक प्लेन। तो यहाँ पर मैं एक्स वाई प्लेन पर सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद स्केचिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें उस स्केच को बनाना है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक ट्रायंगल बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर लाइन पर क्लिक किया और इसके सेंटर से यहाँ पर हम एक स्केच ड्रॉ करेंगे हियर। तो उसको कंस्ट्रेन कर लेते हैं। Suppose this is over one, one fifty M M. Then again another line here and it's also, for example, this is, suppose this is 100 and another line I'm drawing from here to here. तो यहाँ पर हमने ये स्केच बनाकर तैयार कर लिया है। इसके बाद इसके जो कॉर्नर है यानी ये जो शेप है इसको हम चैम्फर करेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर राउंड चैम्फर पे क्लिक करना है। देखो यहाँ पर आपको देख पा रहे होंगे ये आइकन भी बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। आप इस लाइन पर क्लिक करेंगे और इस लाइन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर जो भी रेडियस देना चाहें वो रेडियस दे सकते हैं। ये यहाँ पर मैंने इसको चैम्फर कर दिया है लाइक दिस। अगेन यहाँ पर मैंने क्लिक किया यहाँ पर, तो ये मैंने यहाँ पर चैम्फर कर दिया है। इसके बाद अगेन यहाँ और यहाँ पर भी मैंने इसको चैम्फर कर दिया है। अब आप देखेंगे कि जो रेडियस है यहाँ पर जो भी रेडियस बनी हुई है सारी डिफरेंट डिफरेंट है, तो हम इन रेडियस को सेम कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पर हमने फाइव लिखा और एंटर कर दिया। यहाँ पर भी हम लिखेंगे फाइव और एंटर कर देंगे। यहाँ पर भी फाइव लिखेंगे और एंटर कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि जो इसके तीनों कॉर्नर हैं वो सेम रेडियस के हो चुके हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर कुछ होल्स बनाने हैं, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सपोज़, और ये जो होल्स हैं ये मैं कुछ इस तरीके से बना रहा हूँ, फॉर एग्जांपल लाइक दिस। और इसको मैंने कंस्ट्रेन किया तो इसका जो डायमीटर है सपोज़ टेन एम एम है, यानी वन सेंटीमीटर का। और इसी के एकदम कंस्ट्रेन सीधा यहाँ पर ये देख रहे होंगे कि आपको एक लाइन मिल जाएगी जो हेल्प करेगी इसको सेंटर के सेंटर पर लाने के लिए। और यहाँ से इसको भी हम कंस्ट्रेन कर लेते हैं। ये भी डायमीटर हमारा टेन का है। ओके, तो ये डायमीटर हमारा टेन का है, ये भी टेन का है। और सिमिलरली इसी तरीके का एक हम यहाँ पर बनाते हैं, और बट इसको हम थोड़ा सा यहाँ रखते हैं और इसका जो डायमीटर है उसको भी हम सेट कर लेते हैं टेन पर। ये हो गया डन। तो ये यहाँ पर हमारा स्केच बनकर तैयार हो गया है। इसके बाद आप यहाँ से इसको एग्जिट करेंगे। एग्जिट करने के बाद इसको आप थर्ड डायमेंशन देनी है यहाँ पर, तो आप पैड पर क्लिक करेंगे। पैड पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से इसको डायमेंशन ऐड कर सकते हैं, जितनी डायमेंशन चाहें आप इसको दे सकते हैं। सपोज़ यहाँ पर भी जो डायमेंशन है वो मैं टेन एम एम की रख रहा हूँ, यानी वन सेंटीमीटर इसकी थिकनेस है प्लेट की, और बनने के बाद ये कुछ इस तरीके की दिखेगी। तो ये हमारी वो प्लेट है। तो ये यहाँ पर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। इसके बाद हम इसको एनालाइज करेंगे एनसिस सॉफ्टवेयर के थ्रू। यहाँ से हम दो सपोर्ट ये जो हमने यहाँ लगाई है, यहाँ से हम इसको फिक्स कर देंगे और यहाँ पर कोई लोडिंग कंडीशन लगाकर हम इसको ऑप्टिमाइज़ करने की कोशिश करेंगे कि हम कहाँ से कितना मटेरियल यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, जिससे कि हमारा जो बनाने में मटेरियल है वो भी सेव होगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्यूचर में इसी तरीके की वीडियोज़ को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching. Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.